प्रिया प्रकाश वारियर का इंटरनेट पर वाइरल हुए गाने पर विवाद के साथ अब शियासत भी शुरू हो गई है अपनी कजरादे नए उसे सब को अपना विवाना बना रातो रात इंटरनेट सेंसेशन बनी मलयाली एक्ट्रेस प्रिया को शोहरत के बाद अब मुश्किलों का भी सामना करना पड़ रहा है वाइल्न टाइम स्टेपे विग में इंटरनेट पर भी यूजर्स इससे समबंधित वीडियो फोटो और क्लिप अपने सोशल मीडिया प्लाइट फॉर्म पर शेर कर रहे है इसी बीच पिछले दो दिनों में एक वीडियो क्लिप भी फेस्बुक, ट्विटर, इंस्टार ग्राम और वोटेट पर वाइरल हो रही है लेकिन आपने कभी सोचा है कि ये लड़की अपने असल जिन्दिकी में क्या करती है नहीं ना तो हम आपको बताएंगे दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आपने हमारे चनेल को अभी तग सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंट सब्सक्राइब करों ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की अपरेट उसी बक्त मिलेगी जब हम वीडियो अफ्लोड करते हैं प्रिया का पूरा नाम है प्रिया प्रकाश वारियर केरल में की रहने वाली प्रिया अभी सिर्फ 18 सांग की है और प्रिया पिल्हाल वीकॉम में पढ़ाई कर रही है और प्रिया मोडेल और आक्चर्ज हैं जिसने अपने करियर की शुरवात इसी फिल्म से शुरवात की है और इसके पहले गाने ने ही दुनिया को अपना दिवाना बनाया है। प्रिया फिल्मों में काम करने से पहले वो ड़से भी करती हैं और आपको बतारे कि प्रिया असल जिंदिकी में गाना भी बहुत खूब गाती हैं। रातो रात छोटे से वीडियो से पॉपिलर होने वाली प्रिया प्रकाश के सामने एक मुसीबत आखडी हुई है हाइदराबाज के मुस्लिम योथ ने प्रिया प्रकाश के खिलाफ पुलीस में शिकायत दर्श कराए है शिकायत में फिल्म के मेकर उमर लुलू और प्रिया प्रकाश पर मुस्लिमों की भावनाय आहत करने का आरोप लगा है जब प्रिया से पूछा कि आप स्टुडन्ट है, कोलेज जाती है, दोस्त है, टीचर्स है तो सभी कैसे इस वीडियो के बाद रियेक्ट कर रहे है इस पर प्रिया ने कहा कि मेरे टीचर्स बहुत प्राण फील कर रहे हैं और सभी बहुत स्पोर्टिव है गाने मन प्रिया के आँखों से जुड़े सीन पर पुछे जाने पर प्रिया ने कहा कि आँख वाला सीन हमारा कोई पहले से तैसीन या प्रेक्टर किया हुआ सीन नहीं था आगे बात करते हुए उन्होंने कहा कि यह सीन अच्छा हुआ और हमारे डाइरेक्टर ने एक बार में ही ओके कर दिया था